वेलकोम बेक अबनेक्स टिविस कलास सुट्विस इन प्रीबियस कलास वी कम्प्लीटेट अबर मैरे दाफ फोलोईंग ओके नौ तोडेई विल राइट अबर एंसर इन वन वर्ड यहाँ पर आपको जो चार सेंटेंज दिये गए हैं उनके answer आपको केवल one word में लिखना है ओके, now let's start आपको यह बताना है यहाँ पर कि जो plant का आप root वाला part खाते हैं तो आपको इसका एक example देना है कि आप कौन सा plant में से root वाला part खाते हैं ठीक है जो आप खाने में use करते हैं तो हम vegetables में से या fruits में से कौन सा part खाते हैं जैसे root वाला part होता है तो हम जेकिये, जो fruits होते हैं तो आपको पता है fruits कौन कौन से होते हैं vegetables भी आप लोग को पता है है तो अब रूट के रूप में हम कौन सा फार्ट खाते हैं हम खाते हैं C A R O T अब नेक्स्ट है हमारा प्लांट यह सा प्लांट जो आपको कौटन देता है तो कौन सा प्लांट है वो उसे बोलते हैं हम कौटन प्लांट लिखें यहां पर C O O T O N कौटन प्लांट जो हमें कौटन देता है ओके नौ कम ओन थर्ड अ एस्टी इएम स्टेम टी एटी डेट वाई ओ यू यू एटी इट या स्टेम डेट यू इट फ्रूट्स में से या वेजिटेबल्स में से आप स्टेम में से कौन सा वाला क्या चीज खाते हैं ठीक है तो यहां पर लिखें स्टेम में हम खाते हैं ओनियन लिखें अपर ओ एन आए ओनियन मींस होता है प्याज तो हम प्याज को स्टेम के रूप में खाते हैं अब फोर्ट है हमारा वाई ओ यू जी इटी गैट पी ए आर एफ यू एम पर्फ्यूम एफ आरो एम फ्रॉम यू गेट पर्फ्यूम फ्रॉम अब आपको जो पर्फ्यूम मिलता है जो बॉडी स्प्रे लगाते हैं वो हमें कहां से मिलता है कौन से प्लाइंट के किस पार् तो यहां पर एक फ्लावर्स का नाम लिखिए जैसे आर ओ एस ए यू गेट पर्फियूम फ्रॉम रोज ओकी जो आपको पर्फियूम मिलता है वो हमें किस से मिलता है रोज रोज मीन्स होता है गुलाब आगे आप लोग को समझ में तो इसके आगे के नेक्स टॉपिक हम नेक् करेंगे थैंक्यू वेव नाइस देए